और सरायकेला जिले के राजनगर प्रखंड अंतर्गत ईचा गांव से वर्ष 1780 में राजा गंगाराम सिंह देव द्वारा बनाया गया राम मंदिर, जिसे रघुनाथ मंदिर का नाम दिया गया। मंदिर की एक खास विशेषता यह है कि इस मंदिर में ना सीमेंट, ना बालू और ना ही छड़ का इस्तेमाल किया गया है, बल्कि चूना, गुड़ आदि का इस्तेमाल कर बनाया गया है, जिसे वर्तमान में राजा परिवार के वंशज समय समय पर रंग रोगन करवाते हैं, जिसकी वजह से ये आज भी काफी सुंदर, मनमोहक और आकर्षण का केंद्र बना है।
रघुनाथ जी का राम जी का मंदिर है, जो राम लक्ष्मण भरत शत्रुघ्न सीता माता हनुमान जी यहाँ विराजमान है इस जगह। तो डेली नित्यानी पूजा यहाँ होता है, सुबह टाइम पूजा होता है, स्नान होता है भगवान का, फिर भोग लगता है। भोग लगने के बाद है अन्न प्रसाद का भी होता है यहाँ, जैसा सब गांव देहात का आता है, मुँह झूठी होता है लड़का लड़की के, उसमें जो है पूजा पाठ होता है। फिर आपका शाम को जो है आरती होता है, आरती होने के बाद भोग लगता है, फिर पढ़ाया जाता है भगवान को। मतलब यहाँ जो है डेली का 4 टाइम का पूजा होता है।
पूजा डेली होता है, डेली अन्न भोग लगता है, शाम में आरती होता है, रात में पहर होता है, और उसके में जब जन्माष्टमी का पूजा होता है, इंद्रोत्सव होता है, उसके बाद पुष्पाभिषेक होता है, रामनवमी व्रत होता है। जितना की पर्व है सब में प्रसादी बनता है, भोग लगता है सब महीना में, होली में लगता है, सब कुछ है। तो सरायकेला से आए हो पीड़पतिदार के हिसाब से, वहाँ का तो सरायकेला का भाई थे, इनको यहाँ ईचा में मिला। पहले आए थे एक बार वहाँ पोटका में रहते थे, उसके बाद वो बंदोड़ी, बंदोड़ी के बाद यहाँ ईचा पर से बसवास किए वो अपना दो पीढ़ लेकर, संगड़िया पीढ़ और ईचा पीढ़, उसमें सब बस्ती बात करके सब जात को रखा हुआ है पूजा के लिए, अपने सब जात पूरा एकदम। उसी दिन से पहले उसके बाद उसके बेटा हुए को ना दामोदर सिंह के हुए जदुनाथ सिंह।
जिले का एकमात्र रघुनाथ मंदिर यानी श्री राम भगवान का मंदिर राजनगर प्रखंड के ईचा में स्थित है और अभी मैं ईचा में ही मौजूद हूँ। यहाँ आप मेरे पीछे आप देख सकते हैं, ये जो मंदिर है ये श्री राम का मंदिर है जिसे हम रघुनाथ मंदिर कहते हैं। यहाँ की राजनगर राजाओं का ये गढ़ है। यहाँ पहले राजा महाराजा रहा करते थे, उनका वंशज आज भी यहाँ विराजमान है, आज भी उपस्थित हैं, वो मौजूद हैं। उनके माध्यम से हम सारी इसके बारे में सारी जानकारी लेंगे। चलिए मैं आपको raftaar media के माध्यम से सारी कहानी दिखाता हूँ। तो मंदिर के द्वारी पे मैं हूँ, यहाँ एक मूर्ति बनाई गई है, आपको मैं ये दिखाता हूँ। ये मूर्ति एक ऐसे महापुरुष की है जिसका नाम है राजा गंगाराम सिंह। राजा गंगाराम सिंह के द्वारा ही इस मंदिर का निर्माण किया गया था जो आजकल के जो मंदिर बन रही है उनमें और ये इस पुरानी मंदिर में क्या विशेषता है, इसके बारे हम जानकारी लेंगे अपने raftaar media के माध्यम से। चलिए मैं आपको अंदर की ओर लेके चलता हूं और वो सारी विशेषताओं को, सारी इसकी कहानी वो मैं आपको कैमरे के माध्यम से दिखाना चाह रहा हूँ। अब मैं मंदिर के द्वारी में हूँ, आप देख सकते हैं काफ़ी मनमोहक मंदिर है ये। मंदिर के आगे अभी फिलहाल अभी रंग रोगन का कार्य भी किया जा रहा है। जैसा कि जानकारी मिल रही है कि आगामी 20 मार्च को इस एक बार फिर से जो रंग रोगन के बाद प्रतिष्ठा की जाती है वो किया जाएगा। घर में आप देख सकते हैं क्या खूबसूरत कारीगरी की गई है और पास में दीवारों में आप देख रहे हैं ये कहीं ना कहीं ये पूर्वज के द्वारा बनाया गया है ये सब मूर्ति, और अंदर में भगवान राम, सीता और लक्ष्मण जी विराजमान हैं। चलिए इस रघुनाथ मंदिर की क्या कुछ विशेषताएं हैं और क्या है इसके पीछे की कहानी, यहाँ राज परिवार के एक सदस्य हमारे समक्ष है।
मेरा नाम रूमी सिंह देव है जी।
जी।
और मेरे ये परदादा जो गंगाराम सिंह थे उस मंदिर का निर्माण किए थे, लेकिन फिर वो प्रतिष्ठा नहीं कर पाए। प्रतिष्ठा मेरे जो है उनके बेटे महेश्वर सिंह जो है इसका प्रतिष्ठा किए। मंदिर तो आप देख ही रहे हैं, बहुत ही भव्य मंदिर है। 200 साल लगभग हो गया है इसका। और इस मंदिर में निर्माण में जो है सुर्खी चूना का प्रयोग किया गया है, सीमेंट वगैरह कुछ इसमें इस्तेमाल नहीं किया गया।
अच्छा, इस मंदिर में सीमेंट नहीं है?
जी, सीमेंट का प्रयोग नहीं किया, सीमेंट रॉड कुछ नहीं है।
अच्छा, कैसे निर्माण हुआ, क्या चीज से निर्माण किया गया?
इसको सुर्खी चूना से निर्माण किया गया था।
सुर्खी चूना।
चूना जी।
अच्छा, ये ब्रिटिश काल में बनाया गया नहीं है?
उस समय ब्रिटिश काल से पहले का मंदिर है, से भी पहले का।
अच्छा, ब्रिटिश काल से भी पहले का ही है।
जी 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 जी। और यहाँ पे जो भी लोग आते हैं उनका मनोकामना पूरा होता है। पीछे लिंग मतलब शिव भगवान का मंदिर है, वो शिवलिंग भी इस तरफ क्षेत्र में ऐसा कहीं आपको देखने नहीं मिलेगा।
अच्छा, एक शिव मंदिर भी है यहाँ।
जी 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 जी, शिव मंदिर भी है।
उस शिवलिंग की क्या खासियत है?
और हाँ, वो शिवलिंग जो है बताते हैं लोग कि धीरे धीरे बड़ा होते जा रहा है। जब लगाए तो छोटा था, फिर धीरे धीरे ये बड़ा हो गया जी, बढ़ रहा है वो।
अच्छा,
और यहाँ जो है आपका हर दिन भोग लगता है, अन्न भोग लगता है। जो गांव के गरीब हैं जिनके पास या कभी ऐसा कोई मुजुठी वगैरह करने के लिए, तो यहाँ से भोग लेके जाके अपना।
लेकिन अभी बहुत सारे लोग हैं वो इस चीज को नहीं जानते हैं शायद कि ये 200 साल पुराना मंदिर है। क्या वजह हो सकती है इस?
देखिए, डूब क्षेत्र के होने के कारण ज़्यादा लोग इधर आना जाना नहीं है, सरकारी योजनाएं भी नहीं के बराबर है, रोड रास्ता वगैरह भी नहीं बना, तो लोग यहाँ आना जाना बिल्कुल भी नहीं है, बहुत कम ही है। दुर्गा पूजा के टाइम पे लोग आते हैं तो उस समय थोड़ा बहुत जानते हैं, नहीं तो बाहरी क्षेत्र के रामनवमी और नहीं तो अभी रोड जब बनेगा धीरे धीरे सरकार अगर करेगी तो उसी हिसाब से फिर आगे लोग आएंगे।
और इना रोड इतना आसूचन इना बंतरी आसूचन बोलो इना अन्नप्राशन के भात
ये डैम वाला क्षेत्र है,
डैम वाला डूब क्षेत्र है जी, डैम का डूब क्षेत्र है।
फिर आने वाले समय में फिर क्या होगा यदि डैम में?
आने वाले देखिए, अभी हम लोग तो इसके लिए राष्ट्रपति महोदय से भी लेटर आया है झारखंड सरकार को, इसको हम लोग पर्यटन स्थल मन स्थल घोषित कराने के लिए दिए थे। मेरे चाचा DK colonel जो हैं, DK Singh Deo. तो लेटर तो आया है झारखंड सरकार के पास, देखिए आगे क्या करती है सरकार।
ये मतलब सौंदर्यीकरण करने के लिए भी पर्यटन स्थल करने,
हाँ, पर्यटन स्थल ताकि वो हो जाएगा तो कम से कम एक बार इस आर्कोलॉजिकल टीम भी आई थी दिल्ली से कि मंदिर को शिफ्ट करने को लेकर के, वो लोग भी अपना सर्वे करके गए, लेकिन फिर बाद में तो कुछ इसका कुछ ऐसा देखने को नहीं मिला या कुछ भी खबर तो नहीं आया। तो अभी हम लोग चाहते हैं कि पर्यटन स्थल हो जाए तो अच्छा रहेगा।
क्या नाम हुआ आपका?
रोमी सिंह देव।
तो ये राजा वंशज के ही अभी वर्तमान में राजा, हम इसे राजा ही कहेंगे, रोमी सिंह देव जी। वो इस मंदिर की एक खासियत और है, इस मंदिर में के पीछे एक शिवलिंग है जो काफ़ी आकर्षक है और शायद ही ऐसा शिवलिंग पूरे हिंदुस्तान में कहीं देखने को मिला होगा, जो मैं आपको आज तस्वीरों के माध्यम से दिखाना चाह रहा हूँ। और सबसे अहम बात यह है कि यहाँ के लोगों का मानना है कि यहाँ साक्षात भगवान भोलेनाथ का यहाँ वास है, क्योंकि जो शिवलिंग है वो अब धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है। जैसा आपके द्वारा लगाया गया था उस समय काफ़ी छोटा था, लेकिन आज वो धीरे धीरे बढ़ रहा है। इससे साफ प्रतीत होता है कि यहाँ भगवान भोलेनाथ का भी वास है और श्री राम भगवान का भी वास है। ये धार्मिक स्थल है। यहाँ चूँकि ये डूबी क्षेत्र है और काफ़ी इंटर एरिया पड़ता है, काफ़ी सुदूरवर्ती क्षेत्र होने के कारण अभी भी कई लोग नहीं जान पाते हैं, लेकिन आज मैं आपको raftaar media के माध्यम से इस खूबसूरत मंदिर का दर्शन करा रहा हूं और मैं उम्मीद करता हूं कि आने वाले समय में ये एक बड़ा दार्शनिक स्थल हो और यह पर्यटन स्थल भी घोषित किया जा सके। रविकांत गोप, raftaar media, राजनगर।